तो आज की इस वीडियो के अंदर बात करेंगे पेलिकन्स वर्सेस गार्जियन के बीच में होने वाले आज के दूसरे बारबाडोस सीजन मैच के बारे में। एक एक प्ले का पूरा पूरा एनालिसिस बताऊंगा, कौन किस नंबर पे बल्लेबाजी के लिए आने वाला है, कौन कितने ओवर बॉलिंग करके देने वाला है। इस मैच के आपके लिए पिच रिपोर्ट क्या होगा, प्लेइंग इलेवन क्या होगा, प्लेयर्स बदल क्या होगा, दो से तीन रिस्की प्लेयर्स के बारे में बात करेंगे जो कि आपको इस मैच में मिनी जीएल से लेकर के जीएल जिताने में मदद कर पाएंगे। स्मॉल लीग में आप कैसे परफेक्ट टीम बना सकते हो, कौन सी टीम में मैच जीत सकती है, सभी चीजों के ऊपर वन बाय वन बात करेंगे। बस अगर आप हमारे चैनल के ऊपर नए आए हो, पहली बार आए हो, और अगर आपको वीडियो थोड़ा भी अच्छा लग जाए तो आप, आपको अपने तरफ से बस एक ही काम करना है, आपको हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन होना पड़ेगा, जहां पे ज्वाइन होना आपके लिए एकदम फ्री है। ज्वाइन क्यों होना है, देखो ये मैं आपको वीडियो में एक टीम बना के दूंगा ना, ये एक इनिशियल टीम होगी जो कि टॉस होने से पहले की टीम है। टॉस होगा, लाइनअप आएगा, उसका प्लेइंग इलेवन आएगा, उसका बहुत सारे चेंजेस हो सकते हैं। तो उसके बाद जो भी हमारी खुद की फाइनल टीम होगी ना, वो मैं अपने टेलीग्राम सर को आपको फ्री में अपनी फाइनल टीम भेज दूंगा। तो ज्वाइन करना मत भूलना। टेलीग्राम सर का लिंक आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स सबसे ऊपर पिन किया हुआ लिंक देखने को मिल जाएगा। ना मिले तो आप सीधे सीधे कमेंट करके पूछ लेना, उसका भी आपको रिप्लाई मिल जाएगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं इस मैच के पिच रिपोर्ट कर रहे हैं, जो कि बहुत जरूरी है। अगर आप जीएल या फिर स्मॉल लीग में एक रुपया भी लगा रहे हो तो बहुत जरूरी है। ये जो मैच होने वाला है ये आपको देखने को मिलने वाला है बारबाडोस के ब्रिज टाउन स्टेडियम के ऊपर। यहाँ पे आपको आखिरी के पांच मैचेस में 113 रन के करीब का एवरेज स्कोर देखने को मिला हुआ है, यानी कि आपको पूरी तरीके से हाई स्कोरिंग गेम देखने को मिलने वाला है। बात करें यहाँ पे कौन सी टीम में जीत सकती है, तो गार्जियन की टीम के जीतने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। नौ मैचेस जो आखिरी की खेले हैं ना, पांच मैच जीत करके आ रही है। ये जरूरी नहीं है कितने मैच जीत करके आ रही है, नौ में से सिर्फ और सिर्फ एक ही मैच अपना हारी है, सिर्फ एक मैच। पांच मैच जीत करके आ रही है, दो मैचेस इनके बारिश की वजह से कैंसिल हो गए और दो मैचेस इनके ड्रॉ हो गए। यानी कि कहीं ना कहीं गार्जियन की टीम बहुत ही स्ट्रॉन्ग टीम नजर आ रही है। वही पेलिकन्स की टीम ने सेम वही नौ मैचेस के लिए सेम वही पांच मैच जीत करके आ रही है, लेकिन चार हारी भी है, चार मैच हारी भी है। तो ये चीज़ को ध्यान देना है कि गार्जियन की टीम के जीतने के चांसेस ज़्यादा है। वहीं अगर बात करें एक एक प्लेयर का एनालिसिस पे, तो सबसे पहले देखो गार्जियन की टीम के कौन कौन से मेन बॉलर्स है, सबसे पहले इस बारे में बात कर लेते हैं। देखो गार्जियन के मेन बॉलर्स है, यहाँ से यहाँ से बॉलिंग ऑप्शन है, यहाँ से जे लिकॉ को खिलाया नहीं जा रहा, पी एमिलियन आखिरी मैच अपने सीजन का पहला मैच खेला, जहां पर इसने दो ओवर बॉलिंग किया और इसको तीन विकेट मिले हुए हैं। तो विकेट भी इसको मिल गए, दो ओवर बॉलिंग करके तीन तीन, तो आपके लिए एक जरूरी प्लेयर रहेगा। अब उसके बाद देखो जे मैकलिस्टर जो कि दो ओवर बॉलिंग पूरा करेगा, आर लियोन ग्रीव जो कि दो ओवर बॉलिंग पूरा करेगा। ये तीन बॉलर्स है जो कि आखिरी मैचेस में आखिरी मैच से खेले हुए हैं और तीनों ने दो दो ओवर बॉलिंग पूरा करके दिया हुआ है। उसके बाद यहाँ से आर विलियम्स जो कि आपको दो ओवर बॉलिंग पूरा करके देगा, प्लस आपके लिए इस मैच के लिए कैप्टनसी वाइस वाइस कैप्टनसी के लिए बहुत अच्छा ऑप्शन रहेगा। अब बल्लेबाजी में भी फाइव नंबर पे नजर आ जाएगा। उसके बाद यहाँ से एक प्लेयर है जिसका नाम आपको यहाँ से देखने मिलेगा जे लिंच, ये भी आपको बॉलिंग से दो ओवर पूरा करके देगा। नाम भले ही बल्लेबाजों में, लेकिन काम आपको बॉलर्स वाला करके देना वाला। यानी कि ये पांच वो बॉलर्स हैं जो कि इनकी टीम की ओर से पाँच दस ओवर बॉलिंग पूरा करके देने वाले हैं इस मैच के मैच के अंदर। सॉरी, ये जे ली कॉक नहीं, आर लियोन ग्रीव, ये पांच बॉलर्स है जो कि गार्जियन के बॉलर्स है जो कि ज़रूरी है। अब मैं किसको लूँगा ना, ये पांच में से आपको किसी चार को लेकर के चलने की कोशिश करना। अब आपको सोचना क्या है ना कि देखो यहाँ से पी एमिलियन और यहाँ से जे लिंच, इन दोनों में से आपको किसी एक को लेकर के चलना। अगर मैं इनमें से जरूरी बॉलर की बात करूँ तो आर लियोन ग्रीफ बहुत शानदार बॉलर है, आर विलियम्स, ये दोनों बॉलर्स को निकालना बिल्कुल भी नहीं है। बचा हुआ ये और यहाँ से जे लिंच, ये ऐसे हो गए जो कि इकोनॉमिकल बॉलर, हर मैच इनको एक विकेट आसानी से मिल जा रहा है। अब ये पहला नया बॉलर है जिसको पहले मैच में तो तीन विकेट मिले हुए हैं, लेकिन कितना ज़्यादा विकेट इस मैच में मिलेगा कुछ भी कंफर्म नहीं है। आपको ये तीनों जो बॉलर्स है ना, इनमें से किसी दो को लेकर के चलना है। अभी फिलहाल के लिए मैंने तीनों को लिया हुआ, अभी मैंने इस तरीके की टीम बनाई है। अब इसके बाद मैं एन ब्राउन को लेकर के चलूंगा जो कि बल्लेबाजी में ओपनर प्लेयर है, लेकिन आखिरी मैच से क्या हुआ ना, इसका बल्लेबाजी क्रम पांचवें नंबर पे कर दिया गया। ओपनर्स किसको भेजा गया, बॉलर्स को, जो बॉलिंग करते हैं ना, जो बॉलर्स हैं जो कि बेकार प्लेयर्स हैं जिनको कभी मौका नहीं मिला, उनको ऊपर भेज दिया गया। तो इस तरीके का लाइनअप में चेंजेस होगा तो वो अनएक्सपेक्टेड है। बाकी मेनली जो है ना ओपनर प्लेयर है, बल्लेबाजी में नीचे आकर के भी रन बनाया और ओपनिंग करके भी उससे पहले वाले मैच में रन बनाया हुआ है। अब ए होल्डर को आखिरी मैच में खिलाया नहीं गया, टी रोच जो कि आखिरी मैच में बल्लेबाजी में तीसरे पे आया, लेकिन परफॉर्मेंस करके दे नहीं पाया, नया प्लेयर है। एस पेरिस आखिरी मैच में फ्लॉप गया, बल्लेबाजी में फोर्थ नंबर करीब आएगा, हर मैच में फ्लॉप ही जा रहा है। एस मोजली आखिरी मैच में अपनी टीम के लिए कप्तानी किया हुआ है और बल्लेबाजी में कहाँ पे आया ना, फोर्थ नंबर पे आया, बल्कि हर मैच ये ओपनिंग करता है, ओपनर प्लेयर। अगर पहले बल्लेबाजी होगी ना तो ओपनिंग ही करेगा, तो मैं इसको लेकर के जरूर चलूंगा। अब इसके बाद यहाँ से विकेट कीपिंग सकता है डी जे रिचर्ड्स, बल्लेबाजी क्रम इसका क्या है ना सेवन नंबर पे, लेकिन आखिरी मैच इसको ओपनिंग कराएगा, लेकिन परफॉर्मेंस फिर भी करके नहीं दिया है तो इसको भी लेकर के नहीं चलने वाला। इस तरीके के मैंने सेवन प्लेयर्स को लिया हुआ अपनी टीम में गार्जियन के, क्योंकि गार्जियन की टीम के जीतने के चांसेस ज़्यादा है। बात करेंगे सामने वाली टीम के, उससे पहले देखो ये जो मैं आपको एक टीम बना के दिखा रहा हूँ ना, ये कि इनिशियल टीम है जो कि टॉस होने से पहले की टीम है। टॉस होगा, प्लेइंग इलेवन आने के बाद बहुत सारे चेंजेस होंगे हमारी टीम में। उसके बाद जो भी हमारी खुद की फाइनल टीम होगी वो मैं इसी तरीके से स्क्रीनशॉट के जरिए आखिरी के पाँच मिनट में अपने टेलीग्राम सर को आपको फ्री में अपनी फाइनल टीम भेज दूंगा, आप भी उस टीम से खेल सकते हो। करना आपको कुछ भी नहीं, आप जिस भी वीडियो को देख रहे हो उसके टाइटल को आप क्लिक करोगे या फिर टच करोगे तो आप सीधे सीधे हमारे डिस्क्रिप्शन में पहुंच जाओगे। सबसे ऊपर आपको हमारे टेलीग्राम सर का लिंक देखने को मिल जाएगा। इस ब्लू लिंक पर क्लिक करके आप अभी के अभी हमारे टेलीग्राम सर को फ्री में ज्वाइन हो सकते हो। ना मिले तो कमेंट सेक्शन बॉक्स में जाना, सबसे पहला जो आपको कमेंट पिन किया हुआ देखने को मिलेगा उसमें भी आपको हमारे टेलीग्राम सर का लिंक देखने को मिल जाएगा। तो ज्वाइन जरूर कर लेना, क्योंकि यहीं पे मैं अपनी खुद की फाइनल टीम भी शेयर करूंगा आगे आने वाले मैचेस मान लो जिसकी भी मैं वीडियोस नहीं भी बना पाऊंगा उसकी भी टीम यहाँ पे आपको मिल जाएगी। याद रखना कि मैं एनालिसिस आपको पूरा शेयर कर रहा हूँ, विनिंग टीम भी कोशिश करूंगा कि ज़्यादा से ज़्यादा मैचेस आपको जिताऊं, लेकिन ये कंफर्म नहीं है कि हर मैच जीत पाए, ये चीज़ को आप फोकस करके चलना है। और बात करें यहाँ से अपने यहाँ से पेलिकन्स की टीम के बारे में, देखो पेलिकन्स की टीम को से जे इफिल दो ओवर बॉलिंग पूरा करेगा, जे एडमन दो ओवर बॉलिंग पूरा करेगा, ए दाली कई बार एक ओवर लेके ज़्यादातर मैचेस में दो ओवर बॉलिंग पूरा कर रहा है, जे बिशप जो कि इनकी टीम का मेन बॉलर है, लेकिन क्या है ना अब आखिरी के मैचेस आ गए तो अब इसके कई बार यहाँ पे एक ही ओवर किया, यहाँ पे भी एक ही ओवर बॉलिंग किया, लेकिन आखिरी मैच दो ओवर बॉलिंग पूरा किया हुआ है। मेन बॉलर है, यही रीजन है कि कई बार इसको बॉलिंग नहीं भी मिला है, तो कुछ भी हो सकता है तीन की सीरीज में, क्योंकि इनके पास बहुत सारे बॉलर हैं। जी गुडमैन को आखिरी मैच से खिलाया गया, एक ओवर बॉलिंग मिला। सेम वही है दाली का भी आखिरी मैच से एक ओवर बॉलिंग मिला। रीजन क्या ना कि जे इफिल दो ओवर पूरा करेगा, जे एडमन भी दो ओवर बॉलिंग पूरा करेगा, ये दोनों दो दो ओवर बॉलिंग पूरा करेंगे। अब यहाँ से दाली हो गया, जे बिशप हो गया, जी यहाँ से गुडमैन हो गया, ये तीन बाकी ऑप्शन है। अब यहाँ से देखो बॉलिंग ऑप्शन में ए जॉर्डन दो ओवर बॉलिंग पूरा करके देना, टी दौरिच अगर खेलेगा तो एक से दो ओवर बॉलिंग करेगा करेगा, लेकिन आखिरी मैचेस में इसको खिलाया नहीं गया है। और इससे पहले जब खेला था हर मैच में परफॉर्मेंस भी करके देने की कोशिश किया था। बाकी यहाँ से बल्लेबाजी ऑप्शन है, कोई भी अच्छा प्लेयर है नहीं जो कि बॉलिंग करके दे। अब देखो इनके पास एक बॉलिंग ऑप्शन है जो कि दो ओवर बॉलिंग पूरा करके देगा, उसके बाद ये दूसरा और ये तीसरा, तीन बॉलर्स है जो कि दो दो ओवर बॉलिंग पूरा करके देंगे, यानी कि छः बॉलर, छः ओवर हो गए, बचे हुए चार ओवर ना ये तीन बॉलर्स करेंगे। जे बिशप जो कि इनका मेन बॉलर है, लेकिन कई मैचेस में ऐसा किया जा रहा है कि इसको एक ही ओवर बॉलिंग मिल रहा है, लेकिन अगर इसने दो ओवर बॉलिंग पूरा किया ना तो बचा हुआ ये दोनों को एक एक ओवर बॉलिंग मिलेगा। लेकिन फिर से अगर इसको एक्सपीरियंस का फायदा उठा करके इसको जानबूझ के बैठा लिया जाए कि फाइनल्स के मैचेस में इसको दो ओवर पूरा कर देंगे, तो ये दाली और यहाँ से इन दोनों का मिलाकर के चार ओवर बॉलिंग के करीब हो सकता है। ये तीनों का सॉरी तीन ओवर के करीब बॉलिंग हो सकता है। तो ये तीनों बॉलर्स का मिला करके ना चार ओवर बॉलिंग होगा। चार ओवर बॉलिंग में चांसेस ज़्यादा है कि जे बिशप को दो ओवर बॉलिंग पूरा मिलेगा और ए दाली और जी गुडमैन को एक एक ओवर मिलने वाला है। लेकिन कई बार ऐसा होगा कि ए दाली को दो ओवर बॉलिंग पूरा मिलेगा और जे बिशप और डी गुडमैन को एक एक ओवर मिलेगा, यानी कि गुडमैन आपके लिए अच्छा प्लेयर नहीं रहेगा, लेकिन चारों बॉलर्स आपके लिए एक अच्छे प्लेयर रहेंगे। इन चारों में से दो जरूरी बॉलर जे यहाँ से बिशप और जे इफिल। जे इफिल कई बार बल्ले में तीसरे पे आ जा रहा है, कई बार पांचवें पे, यानी कि बल्लेबाजी से भी आपको रन बना करके दे सकता है। तो सबसे जरूरी प्लेयर जे इफिल, जिसको मौका भी मिल रहा है और परफॉर्मेंस भी कर रहा है। जे बिशप जरूरी प्लेयर रहेगा वेस्ट इंडीज के लिए, सीपीएल जैसे बड़े लेवल के मैचेस खेल रखा है, तो स्पिनर बॉलर है, जरूरी रहेगा। अब आप यहाँ से जे एडमंड और ए दाली को अपनी जीएल की टीम में लेकर के चल सकते हो। अगर अगर पेलिकन्स की टीम पहले बॉलिंग कर रही है, पहले अगर बॉलिंग कर रही है ना, तो ये दोनों को अपनी दो दो तीन तीन जीएल की टीम में जरूर लेकर के चलना। बाकी अगर पहले बल्लेबाजी कर रही है तो ज़्यादा आपको रिस्क लेकर के चलने की जरूरत नहीं है। ऐसे ये जॉर्डन और आप आर, आर परसों दोनों जरूरी प्लेयर रहेंगे। ए जॉर्डन आपके लिए क्या के लिए भी एक अच्छा प्लेयर रहेगा, क्योंकि बल्लेबाजी में भी सिक्स पे आ जाएगा, प्लस बॉलिंग से भी दो ओवर पूरा करेगा और इस सीजन में one of the best player में से एक आपको देखने को मिलेगा। अब यहाँ से आर परसवत को मैं लेना चाहता हूँ, क्योंकि ये बल्लेबाजी में फोर्थ नंबर पर आकर के हर मैच में पंद्रह बॉल पे तीस रन, दस बॉल पे तीस रन, पाँच बॉल पे बीस रन, ऐसी ऐसी बल्लेबाजी से रन बना करके जा रहा है। तो बहुत शानदार बल्लेबाज है, उसको लेने के लिए मेरा मन है कि मैं यहाँ से निकाल करके चलूँ, जिसका नाम पी यहाँ से एमिलियन, जो कि पहले मैच में भले ही चला है लेकिन अब फ्लॉप होने की भी चांसेस बन सकते हैं। अगर सेकंड बॉलिंग होगा तो मैं मिस करके जरूर चलूंगा। जे ड्रेक्स को लेने का मन है क्योंकि बल्लेबाजी में ओपनिंग भी करेगा और इस समय पेलिकन्स की टीम को कैप्टनसी भी कर रहा है। अगर पहले बल्लेबाजी होगा पेलिकन्स की टीम का तो मैं जे ड्रेक्स को लेकर के चलूंगा, वहीं का पहले बल्लेबाजी होगा गार्जियन की टीम का तो एस मूसली को लेकर के चलूंगा। यानी कि मूसली और यहाँ से जे ड्रेक्स में से किसी एक को लेकर के चलने वाला हूँ, जो भी टीम पहले बल्लेबाजी करे। यहाँ से एस ब्रेथवेट को ही लेकर के चलने वाला हूँ। बात करें अपने कैब के बारे में, जो कि स्मॉल लीग टीम के लिए बहुत जरूरी है। मैं किसको बनाऊंगा उससे पहले देखो, मैं अपने पूरे पैसे जो है ना इस मैच के अंदर इलेवन चैलेंजेस पे लगाने वाला हूँ। रीजन यहाँ पे आपको फैंटेसी के जितने भी एप्लीकेशन है सबसे ज्यादा आपको लो एंट्री फीस जो इलेवन चैलेंजेस पे ही देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप मेरे कहने पे बस एक बार अपने हज़ार रुपये लगाओ, बिना हारी आपके सौ रुपये बचा लोगे सिर्फ और सिर्फ पैंतीस फीस रुपये। दस हज़ार रुपये लगाओगे तो बिना हारी आपके एक हज़ार रुपये बचा लोगे सिर्फ और सिर्फ पैंतीस फीस रुपये। उसके भी ऊपर से आपको चार से पंद्रह परसेंट के बोनस के भी पैसे को यूज़ करने को मिलेगा। इलेवन चैलेंजेस आपका लिंक आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स सबसे वो पिन किया हुआ देखने को मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड करके मेरे साथ खेलना शुरू कर सकते हो। मैं अभी मैं कैप लेकर के चलने वाला हूँ जिसका नाम देखने को मिलेगा यहाँ से ए जॉर्डन और अबीसी यहाँ से आर विलियम्स। बाकी आप चाहो तो इसको इंटरचेंज करके भी चल सकते हो। जो भी टीम पहले बॉलिंग करेगी मैं उसके बॉलर को लेकर के चलने वाला हूँ एज अ कैप। अब इसमें आप एक चेंज करके चल सकते हो कि यहाँ से जे मैकलिस्टर को मिस करके आर पर यहाँ से इन दोनों में से किसी एक प्लेयर को मिस करके ना आप यहाँ से पी एमिलियन को लेकर के चल सकते हो। दूसरा रिस्क लेकर के चल सकते हो एस मोजली को निकाल करके आप यहाँ से लेकर के चल सकते हो जे ड्रेक्स को। बाकी ये एक हमारी इनिशियल टीम है, फाइनल टीम जो भी होगी वो मैं अपने टेलीग्राम सर को आपको फ्री में भेज दूंगा, आप भी उस टीम से खेल सकते हो। टेलीग्राम सर का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स से सबसे वो पिन किया हुआ देखने को मिल जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन जरूर कर लेना। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करना मत भूलना।